नमस्कार, मैं हूं जैनिश मसीह और आपका स्वागत है Public Asia News में। वक्त है uttar pradesh ki badi khabar से आपको रूबरू कराने का। पहली खबर की ओर आपको लेकर चलते हैं। पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह की जयंती किसान दिवस के अवसर पर CM योगी आदित्यनाथ मुरादाबाद पहुंचे। यहां सीएम ने चौधरी चरण सिंह की प्रतिमा के अनावरण एवं किसान महासम्मेलन कार्यक्रम में हिस्सा लिया। इस दौरान एक संबोधन में CM योगी ने बीते दिनों संसद के शीतकालीन सत्र के दौरान उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ से जुड़े उस वाक्य का जिक्र किया जिसमें टीएमसी सांसद कल्याण बनर्जी उनकी नकल उतार रहे थे। अगली खबर की ओर आपको लेकर चलते हैं। उमेश पाल हत्याकांड के बाद मारे जा चुके माफिया अतीक अहमद के अधिवक्ता रहे खान सौलत हनीफ के विरुद्ध एक और मुकदमे में चार्जशीट दाखिल की गई है। अतीक के दूसरे अधिवक्ता जेल में बंद विजय मिश्रा के विरुद्ध भी दो मुकदमों में चार्जशीट पुलिस दाखिल कर चुकी है। खान सौलत हनीफ ही अधिवक्ता के तौर पर अतीक अहमद के सारे मुकदमों की पैरवी करता रहा है। अगली खबर की ओर बढ़ते हुए बता दें, लोकसभा चुनाव के लिए अभी तीन चार महीनों का वक्त है। इस बीच कांग्रेस की यूपी इकाई का दावा है कि अमेठी लोकसभा सीट से राहुल गांधी चुनाव लड़ेंगे। अजय राय ने बीते दिनों दावा किया था कि राहुल गांधी अमेठी से चुनाव लड़ेंगे और जीतेंगे। अब इस मुद्दे पर केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने बड़ा दावा किया है। उन्होंने अमेठी से राहुल गांधी के चुनाव लड़ने के साथ ही परिणामों पर भी अपनी टिप्पणी की है। अगली खबर की ओर आपको लेकर चलते हैं। बता दें, मेरठ की जेल में बंद गैंगस्टर अशोक कबाड़ी की इलाज के दौरान मौत हो गई है। अशोक का मेरठ के मेडिकल कॉलेज में इलाज चल रहा था। जानकारी के मुताबिक वो एचआईवी पॉजिटिव था और उसे शुगर व हाइपरटेंशन की भी बीमारी थी। शुक्रवार को ही तबीयत बिगड़ने पर जेल प्रशासन ने उसे मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया था, जहां इलाज के दौरान उसने दम तोड़ दिया। अगली खबर की ओर आपको लेकर चलते हैं। अयोध्या में राम मंदिर के साथ शानदार एयरपोर्ट और रेलवे स्टेशन भी बनकर तैयार हो गया है। राम की प्राण प्रतिष्ठा से पहले 30 दिसंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अयोध्या स्थित मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट का उद्घाटन करेंगे। इसके बाद 30 दिसंबर को ही इस एयरपोर्ट पर पहली फ्लाइट उतरेगी। यह फ्लाइट दिल्ली से अयोध्या पहुंचेगी, लेकिन अब इसका समय बदल गया है। uttar pradesh की ऐसी ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें Public Asia News. धन्यवाद।